हिंगना पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले डोंगरगांव परिसर से एक हत्या का मामला उजागर हुआ है, जहां पुराने विवाद के चलते आरोपी ने नाबालिग को मौत के घाट उतारा। इस घटना से स्थानीय क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। 28 अगस्त के दोपहर दो बजे के दौरान शिरूर निवासी 17 वर्षीय युवक सक्षम कैलाश दिनकर की हत्या का मामला उजागर हुआ है। दरअसल कुछ दिनों पहले मृतक सक्षम कैलाश दिनकर के दोस्त से 19 वर्षीय आरोपी सौरभ उर्फ बादशाह बसाराम पंधराम का किसी मामले को लेकर विवाद हुआ था, जिस मामले के सेटलमेंट के लिए आरके स्कूल के पास डोंगरगांव में जमा हुए थे, जिस दौरान मृतक के कुछ दोस्त और आरोपी के साथ वाले सात लोगों के बीच विवादित टकराव हुआ, जहां चार आरोपी नाबालिग बताए जा रहे हैं। यह विवाद इतना भयानक था कि जिसका खामियाजा मृतक सक्षम को भुगतना पड़ा। इसी बीच आरोपी सौरभ और बादशाह बस्ताराम पंधराम ने मृतक सक्षम के पेट में चाकू से वार की। मिली जानकारी के अनुसार मृतक को घटना के बाद एम्स हॉस्पिटल में दाखिल किया गया, जहां इलाज के दौरान रात 10 बजे उसकी मृत्यु हो गई। मामले में निहित सात आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और जांच के दृष्टिकोण से देखा जाए तो झगड़े का कारण किसी लड़की का मामला बताया जा रहा है और आगे की जांच जारी है, जिसकी जानकारी दी हिंगना पुलिस थाने की वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक विलास काले ने।
काल पोलीस स्टेशन हिंगणा हद्दीमध्ये डोंगरगाव येथे एक घटना घडली होती, ज्यामध्ये अ, काही जुवेनाईल मुलांनी अ, एका जुवेनाईल मुलाला मारलेलं आहे. मारहाणीमध्ये त्याचा उपचारादरम्यान अ, मृत्यू झालेला आहे. त्या अनुषंगाने आम्ही गुन्हा दाखल केलेला. गुन्हा दाखल करून अ, एक मेजर आरोपी आहे सौरभ नाव, त्याला अटक केलेली आहे. बाकी अ, सर्व जुवेनाईल आरोपी आहेत. यांच्यामध्ये अ, जुना वाद होता. अ, त्या वादाच्या कारणावरूनच अ, आज ते आपसात बोलण्यासाठी आले होते आणि नंतर अचानक अ, हा प्रकार घडलेला आहे. याच्यामध्ये जो बालिक आहे त्याच्यावर गुन्हे दाखल असल्यास समजलेलं आहे. आम्ही त्याचा रेकॉर्ड काढत आहोत आणि अ, यांच्यामध्ये पूर्वी वाद झालेला होता. तो आणखी आम्ही पी सी आर दरम्यान याचा डिटेल तपास करू पुढे आणि अ, सध्या अ, जुना वाद होता एवढं निश्चित झालेलं आहे. अ, नेमकं कारण काय याचा शोध घेत होतो.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।